तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं आप और आपके पेट्स दोनों ही काफ़ी ज़्यादा हेल्दी होंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। यदि आपके घर में भी डॉग है तो आप इस प्रॉब्लम को काफ़ी ज़्यादा फेस करते होंगे कि जो आपके डॉग होते हैं उनको काफ़ी ज़्यादा टिक्स, जिसको हम हिंदी में पिस्सू वगैरह बोलते हैं, कीड़े लग जाते हैंगे और आप इससे काफ़ी ज़्यादा परेशान रहते हो। साथ ही साथ आपका जो डॉग है इससे उनको काफ़ी सारी बीमारियाँ भी हो जाती हैं। तो इसका सोल्यूशन क्या है? कई लोग बताते हैं कि आप शैम्पू लगा लो, कई कहते हैं कि रेगुलर बेस पर उसको कंघी करो, कई कहते हैं कि आप उसको धूप में जितना हो सके बाहर रखो जिससे कि उसके अंदर का जो बॉडी है, उसका जो मॉइस्चर है, जो उसके बालों का मॉइस्चर है, वो सब निकल जाएगा और आपका जो डॉग है उसके शरीर पर जो पिस्सू वगैरह हैं बिल्कुल भी नहीं रहेंगे। तो अलग अलग टाइप के जो लोग आपको बताते हैं कि आपको क्या क्या करना है, तो वो आप फॉलो अगर करके देख लिए हो तब भी यदि आपके जो डॉग है उसके पिस्सू नहीं जा रहे हैं तो एक बार आप इस टेक्निक को ज़रूर से फॉलो करके देखना। जैसा कि आप वीडियो में देख ही रहे हो, मेरे हाथ में एक केमिकल है जिसको आप अपने पास की वेटनरी या कोई भी जो आपका पशु वाला जो भी आपका स्टोर होता है वहाँ पे आप जाके बोल दोगे कि मेरे डॉग को टेक है, यानी मेरे डॉग को पिस्सू हैंगे, इसका वो दे दो, तो ये आपको बता देंगे। आपको ढाई सौ एम एल पानी में, यानी कि थोड़ा सा पानी में आपको दो तीन बूंद इसको सिर्फ डालना हैगा और आपको अच्छे तरीके से इसको मिला देना है। आपको और कुछ भी नहीं करना है। जब लेकिन जब आप मिलाएंगे आपको ये ध्यान रखना है कि आपको जितने हो सके बूंदें इसकी कम लेनी है और पानी की मात्रा बहुत ज़्यादा रखनी है। ये एक केमिकल है और ये आपको बिल्कुल जैसा मिट्टी का तेल होता है, हमारा केरोसिन ऑयल होता है, वैसे ही स्मेल करता है, वैसे ही महकता है। तो आपको बस कुछ नहीं करना है, इसको अच्छे तरीके से मिला के रख देना है। मिलाने के बाद ये कुछ इस तरीके से दिखेगा जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हो। इसके बाद आपको इसे अपने डॉग को लगा देना है। सबसे पहले तो आपको अपने डॉग को नॉर्मल वैसे ही करना है जैसे कि आप उसको नहलाते हैं। उसके शरीर को आपको अच्छे तरीके से बिल्कुल ही गीला कर देना है जैसे कि आप उसको नहलाते हैं। आपको हमेशा पैर से ही शुरुआत करनी है जिससे कि आपका डॉग भागेगा नहीं, घबराएगा नहीं। आप चाहो तो मेरे नहाने वाली वीडियो भी उसको देख सकते हो कि डॉग को कैसे नहलाया जाता है। तो आप वैसे ही अपने डॉग को नहलाइएगा, पहले उसके पैरों में पानी डालिएगा, उसके बाद उसकी बॉडी में धीरे धीरे पानी डालते जाइएगा। जब उसकी बॉडी पूरी तरीके से गीली हो जाए उसके बाद ही आपको इसे अपने डॉग को लगाना है। ये केमिकल लगाने के बाद आपको अपने डॉग की बॉडी को कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है जिससे कि ये केमिकल अपना असर दिखा सके। आप जब अपने डॉग को पानी डालोगे, जब आप उसको नहलाओगे, तब आप इजीली देख सकते हो कि जो टिक या पिस्सू रहेंगे वो वैसे ही ऑलरेडी मर गए होंगे। अब जैसे आप देख रहे हो वीडियो में, मैं अपने Dabbu को लगा रहा हूँ। आपको कोई भी कपड़ा ले लेना है और उस कपड़े से अपना जो डॉग है, आपका जो डॉग है, उसके शरीर में जहाँ सबसे ज़्यादा पिस्सू होती हैं वहाँ वहाँ आपको लगाना है। बालों को हटाना है, चमड़ी पर लगाना है, जो उसकी स्किन होती है उसमें आपको उस कपड़े को फेरना है, वो वाला केमिकल आपको लगाना है। ध्यान रखिए, घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, ये केमिकल नुकसानदायक नहीं होता है। बस आपको इसे अपने डॉग को अच्छे तरीके से लगा देना है। जब आप इस केमिकल को लगा देंगे तो आपको अपने डॉग को 10 से 15 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। ये केमिकल अपना असर दिखाएगा, आपके डॉग को थोड़ी सी खुजली होगी, वो यहाँ वहाँ हल्का बहुत थोड़ा सा मचलेगा कि उसको कुछ हो रहा है, खुजली हो रही है या आपने उसके बॉडी में कुछ लगा दिया है।
उसके बाद आप जैसे ही पानी डालेंगे तो आपके डॉग का वो पूरा केमिकल निकल जाएगा और आपके डॉग के सारे के सारे टिक्स निकल जाएंगे। जैसे कि आप इस वीडियो में देख रहे हो, मैंने अपने डॉग को पहले पीछे लगाया, फिर उसकी बॉडी में लगा रहा हूँ, फिर धीरे धीरे मैंने उसके पैरों में लगाया। जहाँ जहाँ मुझे लगता है कि मेरे Dabbu को टिक्स हैं वहाँ वहाँ मैं इसको ये केमिकल लगा रहा हूँ। आपको बस इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जब भी आप अपने डॉग को ये लगा रहे हो तो कान के पास आपको ध्यान रखना है, आँख, नाक, मुँह, कि वो इसको ज़्यादा से ज़्यादा चाटे ना, क्योंकि थोड़ा सा केमिकल है, रिस्की हो सकता है, तो आप इस बात का ध्यान रखिएगा। कान के पास जब भी आप लगाएंगे तो आराम आराम से लगाना, कान के अंदर नहीं जाना चाहिए, नाक के अंदर नहीं जाना चाहिए, ना ही मुंह के अंदर जाना चाहिए। देख के आपको अच्छे तरीके से इसको लगाना है। अब आप देख सकते हो मैंने अपने डॉग को पूरी तरीके से इसको लगा दिया है। अब मैं 10 से 15 मिनट का वेट कर रहा हूँ, मैंने छोड़ दिया है इसको कि 10-15 मिनट के लिए केमिकल लगा के छोड़ दो। इस समय के बीच आपका डॉग थोड़ा बहुत मचलेगा, थोड़ा बहुत आपको देखेगा, आपको बकाएगा, ऐसे ऐसे बाल फटकारेगा कि यार कुछ हो रहा है उसको। मेरा Dabbu तो हालांकि कुछ करा नहीं है, स्टार्टिंग में करता रहा, जब उसको बहुत ज़्यादा टिक रहे तब वो करता रहा, क्योंकि टिक वहाँ पर मरते हैं। उसके बाद अब आता है मेन पार्ट, जहाँ पर आपको जितना हो सके अपने डॉग को पानी डालना है, जितना हो सके उसको साफ़ करना है। आपको बस ये ध्यान रखना है कि पूरा जो उसका केमिकल है वो उसकी बॉडी से बाहर आ जाए, फालतू का केमिकल उसकी बॉडी में ना लगा रहे। यदि वो चाट लेगा थोड़ा सा रिस्की हो जाएगा। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हो, मैं अच्छी तरीके से इसको पानी डाल रहा हूँ, इसकी पूँछ में, पैर में, इसकी पीठ में अच्छे तरीके से पानी डाल रहा हूँ। आपको भी ऐसा ही करना हैगा। ध्यान रखिए जितना हो सके आपको ट्राई करना है कि उसकी बॉडी में से केमिकल की स्मेल भी हट जाए, कहीं केमिकल दिखे ना, या अगर वो चाटे भी तो सिर्फ पानी चाटे, केमिकल वहाँ तक लगा ही ना रहे। आपको ये अच्छी तरीके से ध्यान रखना है। तो यही मैं बोलूँगा, इसको लगाने के बाद अच्छे तरीके से पानी डालना है और ख़ासकर चेहरे पर, चेहरे पर आपको पानी हाथ से लेके लगाना हैगा, कान के अंदर ध्यान रखिएगा पानी ना जाए। जैसे आप अपने डॉग को नहलाते हैंगे, मैं बार बार बोल रहा हूँ, सिर्फ केमिकल बस आपको लगाना है और कुछ नहीं करना है। बाकी जैसे आप अपने डॉग को नॉर्मल नहलाते हैं वैसे ही आप उसको नहला सकते हो और आपके डॉग का पूरा टिक वहीं की वहीं ख़त्म हो जाएगा। अब मैं अपने Dabbu को पीठ पे लगा रहा हूँ, जहाँ जहाँ मैं उसको देखता रहता हूँ कि हाथ फेर रहा हूँ मैं कि कहाँ पर उसको ज़्यादा पिस्सू रहे, वहाँ पर केमिकल का असर मैंने ज़्यादा लगाया था, वहाँ पर मैंने केमिकल को ज़्यादा मला था, ज़्यादा लगाया था। अब मैं वहाँ पर हाथ अलग कर करके उस स्किन पर पानी डाल रहा हूँ कि केमिकल वहाँ से पूरी तरीके से रिमूव हो जाए। तो आपको भी बस इसी तरीके से कुछ करना है। तो दोस्तों I hope आप समझ गए होंगे कि आपको अपने डॉग का जो टिक है वो कैसे निकालना है। यदि आपके डॉग का टिक किसी भी तरीके से नहीं निकल रहा है तो ये तरीके से हंड्रेड परसेंट उसका टिक रिमूव होने वाला है। तो दोस्तों यही थे वीडियो। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो उसको सब्सक्राइब कर देना। और हाँ, आपका जो डॉग है उसके टिक इस टेक्निक से बहुत ही आसानी से निकल जाएंगे।